Welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. OIL India Ltd OIL Navratna public sector unit की तरफ से recruitment निकल करके आ रही है फॉर 2023। जैसे मैंने कह दिया पीएसयू कंपनी यानी परमानेंट सरकारी नौकरी। यस, यहाँ पर फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया एलिजिबल है। इन टोटल 187 वैकेंसी निकाली गई है, जो अपने आप में अच्छी नंबर है, अच्छी वैकेंसी है। सीटीसी भी बढ़िया प्रोवाइड कर रहे हैं, पचास हज़ार रुपया महीना। रिटन टेस्ट के माध्यम से सिलेक्शन रखा गया है, कोई इंटरव्यू नहीं है, इस चीज़ का आपको नोट करना है। बट देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले बता देता हूँ ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। आईटीआई बीएससी वालों के लिए भी अपॉर्चुनिटी है and diploma in civil mechanical electronics and telecommunication instrumentation वालों के लिए भी अपॉर्चुनिटी है। अगर आपके पास डिप्लोमा प्लस डिग्री है तब भी आप अप्लाई कर सकते हो, बट डिप्लोमा नेसेसिटी रखा गया है। तो अब अगर आप इंटरेस्टेड हो, फिट होते हो ये क्राइटेरियाज में, तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुँच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। तो चलिए यार अब डिटेल में बात करते हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो ये करंट ओपनिंग्स है एंड करंट ओपनिंग्स के अंदर जो पहली नोटिफिकेशन है उस नोटिफिकेशन पर आपको जाना है, व्यू डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करना है, आपको पीडीएफ मिल जाएगा जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हो। OIL India Ltd Navratna PSU company है। सबसे पहला जो है वो आईटीआई वालों के लिए वैकेंसी है एंड दूसरा जो है यहाँ पर बीएससी वालों के लिए वैकेंसी है। तीसरा जो है that is for diploma. तो डिप्लोमा के अंदर सिविल नेसेसरी है, डिप्लोमा के अंदर मैकेनिकल चाहिए, मैकेनिकल ही चाहिए। इसके अलावा अगर कोई सिमिलर ब्रांचेस है then you are not considered, ये चीज़ कही गई है। ठीक है जी, तो तीन साल का डिप्लोमा नेसेसरी है। Must have pass the class tenth, ये भी नेसेसरी है। यहाँ पर आप देख सकते हो नंबर ऑफ वैकेंसी दिया गया है। And then diploma in electronics and telecommunication या फिर कम्युनिकेशन या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन या इंस्ट्रूमेंटेशन या फिर diploma in instrumentation and control. अगर आपने ये किया है आप अप्लाई कर सकते हो। कैटेगरी वाइज यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन दे रखा है तो आप यहाँ पर देख सकते हो। अब बात करते हैं upper age limit and criterias के बारे में। मिनिमम जो एज है 18 इयर्स कहा गया है, बाकी अपर एज लिमिट 30 और 33 ये आप रेंज देख सकते हो, इस चीज़ में रखी गई है। और स्पेशल कैटेगरीज को रिलैक्सेशन मिल जाता है तो उनको कोई दिक्कत वाली बात नहीं होने वाली है। S C S T, P W D, E W S, ex serviceman वालों के लिए कोई भी ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है, बट कितनी क्या फीस है कम ही रखी गई है, तो अच्छी चीज़ है। ठीक है, कहाँ पर बताया गया है, आगे बताया गया है। सिलेक्शन मेथड जो है सिंपल सा है, सी बी टी एग्जाम होगा, तीन घंटे का, आप, तीन सेक्शन होगा आपका। ठीक है, तो पहला सेक्शन जो है वो है एप्टीट्यूड वाला, English language and general knowledge awareness and question on OIL India Ltd. दूसरा जो है वो क्वांटिटेटिव एबिलिटी जो है, reasoning, arithmetic, numerical and mental ability, उस पर चेक किया जाएगा। तीसरा जो है that is the main thing, जो आपका टेक्निकल डोमेन है उस पर क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं। तो इन टोटल यहाँ पर 100 आपका हो जाता है परसेंटेज। ठीक है जी, नो नेगेटिव मार्किंग है, एमसीक्यू एग्जाम है, बाइलिंगुअल है, दो घंटे का सिर्फ पेपर रहने वाला है। एंड यहाँ पर फाइनल सिलेक्शन जो है order of merit on the basis of marks in the CBT exam only, इस चीज़ का आपको नोट करते हुए चलना है। बस इतना ही है, बाकी कुछ ज़्यादा नहीं है। बाकी यहाँ पर जस्ट बताया गया है रिजर्वेशंस के बारे में क्या क्या चीज़ें हैं।
एंड क्रूशियल डेट्स कैसे क्या अप्लाई करना है। एप्लीकेशन जो है वो स्टार्ट हो गया था ट्वेंटी एथ मार्च को। मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ ट्वेंटी नाइन्थ मार्च को, तो आप आराम से अप्लाई कर सकते हो। कब तक अप्लाई कर पाएंगे? ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल तक अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है जी। और ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़ीस जैसे मैंने कहा था two hundred rupees plus GST लगेगा, क्योंकि ये जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो है exclusive of GST and payment gateway charges. तो जीएसटी अठारह टक्का, पेमेंट गेटवे चार्जेस दो टक्का, यानी इन टोटल ट्वेंटी परसेंट इस पर एड ऑन हो जाएगा। इसका ये आपको नोट करना है। बट वही अगर आप स्पेशल कैटेगरीज हो तो आपको कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं पे करनी है। बस इतनी सी चीज़ थी। I hope you have understood each and everything. अब अगर आपको अप्लाई करना है तो वेबसाइट की लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, यहाँ से हाउ टू अप्लाई में क्लिक करोगे तो आप अप्लाई कर पाओगे, ठीक है जी। स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस दिया गया है, बहुत बढ़िया सी चीज़ है। चलिए इसी के साथ ये वीडियो एंड करना चाहूँगा। I hope you enjoyed the video. Meet in the next video. Till then take care, bye for now, see ya, bye.